हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing great. So आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी meesho haul, जो काफ़ी लंबे टाइम से आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि समर अप्रोप्रिएट एवरीडे के लिए, ऑफिस के लिए आप कुर्ता सेट्स शेयर कीजिए। साथ में मैंने एक you know sling bag भी लिया है और कुछ वेस्टर्न वेयर के अंदर मैंने पिक किया। एक्चुअली एक जीन्स ली है और एक ड्रेस पिक करी है। सो, चलिए ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी। ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा फॉर सच मोर वीडियोज़। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Dahiya Anu. Now let's get started. सभी प्रोडक्ट्स के परचेजिंग लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, सो आप चेकआउट कर लेना। एंड येस, प्रोडक्ट लिंक भी होंगे और कोड भी होंगे, दोनों ही मैं दूंगी। तो सबसे पहले मैं आपके साथ शेयर करूंगी ये स्लिंग बैग। तो मुझे ये ना इस तरह का स्लिंग बैग चाहिए था एक, वो भी इंडिगो कलर में। कुछ इस तरह के आउटफिट्स होते हैं जिनके ऊपर इसी तरह के बैग्स अच्छे लगते हैं, थोड़ी बोहो लुक के लिए। तो ये मुझे मिला, बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल है फर्स्ट ऑफ ऑल, और इसकी लुक्स बहुत अच्छी है। मुझे थोड़ा सा ये था कि जैसा पिक्चर में दिख रहा है वैसा मिलेगा कि नहीं, बट क्वालिटी फिनिशिंग बहुत ही ज़्यादा बढ़िया। आप देख सकते हैं इसे, ये लेदर फिनिश है एंड साथ में यहाँ पर ये पाइपिंग दी हुई है। पतला है ये, बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि आ, लेकिन जितना स्लिंग बैग का काम होता है वो अच्छे से इसके अंदर ये हो जाएगा। एक अंदर भी इसके अंदर जिप है, then ये आपको एडजस्ट करने के लिए स्लिंग बेल्ट मिल जाएगी। पीछे भी इसके अंदर ये पॉकेट दी हुई है, आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी है। एंड आगे आपको ये मैग्नेटिक you know बंद करने का, यहाँ पर भी जिप वगैरह, तो ऐसा नहीं है कि कुछ खुला वगैरह हो, टोट बैग की तरह नहीं है। ये टेसल वगैरह दी हुई है, ये भी है, आप चाहें तो इसे रख सकते हैं, अदरवाइज़ इसे हटा भी सकते हैं अगर आपको नहीं अच्छा लग रहा है, क्योंकि मुझे थोड़ा सा ही ना नहीं अच्छा लग रहा है तो मैं इसको रिमूव कर दूंगी। इसका जो ब्रांड है ये है विविन का। तो इसमें काफ़ी सारी चीज़ें आपकी बेसिक बेसिक आ जाएंगी। सो फर्स्ट है ये पीस। सो गाइज, एवरी डे में आपके ओवरऑल पूरे लुक को कंप्लीट करने में ना लिपस्टिक का बहुत ही मेजर इंपॉर्टेंट रोल होता है, तो वही आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी। एक बढ़िया लिपस्टिक पिक करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है, because कुछ ऐसी लिपस्टिक्स होती हैं जो आपके लिप्स को तो मॉइस्चराइज लगती हैं बट वो लॉन्ग टाइम तक स्टे नहीं करती। जो काफ़ी लंबे टाइम तक स्टे करती हैं वो आपके लिप्स को काफ़ी ज़्यादा ड्राई कर देती हैं। बट मेरे पास आपके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, वो है Mama Earth का moisture matte long stay lipstick. So ये लिपस्टिक्स लिप्स को 12 आवर्स तक मॉइस्चराइज भी रखती हैं, क्योंकि इसके अंदर है avocado oil and vitamin E. Avocado oil moisturise तो करता है, साथ में उसके एंटीऑक्सीडेंट इफेक्ट्स भी होते हैं एंड विटामिन ई आपके लिप्स की जो पिगमेंटेशन है उसको कम करता है। एंड इनकी पिगमेंटेशन इतनी बढ़िया है, डीप पिगमेंटेशन है जो 8 आवर्स तक स्टे करती है। इसके अंदर आपको 9 शेड्स मिल जाएंगे, काफ़ी बढ़िया शेड रेंज है एंड आप देख सकते हैं एक स्वाइप के अंदर कितना डीप पिगमेंटेशन मिल रहा है। इसका जो फॉर्मूला है वो काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, नॉन ड्राइंग है, कंफर्टेबल है and this is dermatologically tested and safe certified. So every day में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। सो जो शेड मैंने अप्लाई किया हुआ है ये मुझे बहुत ही प्यारा लगा एंड ये है zero five bubble gum nude. And दूसरा शेड जो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया वो है zero six melon red. So apply करने के बाद बहुत ही जल्दी ये जो फॉर्मूला है वो ड्राई हो जाता है, बिल्कुल भी स्मज नहीं होता। सेम टाइम आपके लिप्स को ये मॉइस्चराइज रखता है।
सो, मैं दो वीडियो शूट कर चुकी हूँ, काफ़ी टाइम से मैंने अप्लाई की हुई है और आप देख सकते हैं पिगमेंटेशन एज सच है, काफ़ी ज़्यादा light weight and fresh feel हो रहा है, बिल्कुल भी हैवी नहीं लग रहा है मुझे लिप्स पे और मॉइस्चराइज्ड भी हैं लिप्स। सो ये लिपस्टिक्स मैं आपको हाईली रिकमेंड करूँगी। अगर आपको कंफर्टेबल लाइट वेट लिपस्टिक चाहिए आप इन्हें ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इनके परचेजिंग लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। ये अमेजॉन पे, Nykyaa पे, Mama Earth की ऐप एंड website पे मिल जाएगा। ऐप एंड website पे अगर आप शॉप करते हैं तो आप मेरा कूपन कोड भी यूज़ कर लीजिएगा,
DS twenty twenty two to get twenty percent off.
And Mamaearth की ऑफिशियल ऐप भी है, आप उसे डाउनलोड कर लीजिए, उसे आपको डील्स एंड ऑफर्स के अर्ली एक्सेस मिल जाएंगे। अगर आप Mama Earth की website या ऐप से कोई भी ऑर्डर प्लेस करेंगे तो ये आपके ऑर्डर को लिंक कर देंगे एक ट्री से जो ये प्लांट करते हैं। एंड Mama Earth ने एम किया है 2025 तक 1 मिलियन ट्रीज़ को प्लांट करने का। And Mamaearth plastic positive brand भी है, जितना प्लास्टिक ये यूज़ करते हैं उससे ज़्यादा रिसाइकिल करते हैं। सो, इन 9 शेड्स में से एक शेड ज़रूर आप ट्राई करके देखना, I am sure आपको अच्छा लगेगा। नाउ बढ़ते हैं हम नेक्स्ट आउटफिट पे। उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ये kurta set, 2 piece kurta set मैंने लिया है फ्रॉम द ब्रांड पोशाक। काफ़ी बढ़िया मुझे लगा, ये कॉटन फैब्रिक के अंदर है। एक्चुअली इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है वो मुझे बहुत ही ज़्यादा सूदिंग लगा एंड ब्लू एंड वाइट का कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है। और ऊपर से ये है कॉटन फैब्रिक में जो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। मैंने स्मॉल साइज़ में लिया है एंड आप फिट देख सकते हैं मेरे पे कैसा आ रहा है, सही लग रहा है मुझे फिटिंग। नेक पे आप देख सकते हैं पैच वर्क है, इसी तरह का आपको बॉटम मिलेगा जो ये पैच वर्क किया हुआ है। वी नेक है, स्लीव्स पे भी आपको इस तरह का ये पैच वर्क मिल जाएगा जो 3/4 है। एम्पायर लाइन के बाद डिसेंट सी गैदरिंग इसके अंदर दी गई है। इसके अंदर साइड स्लिट नहीं है, फ्रंट के अंदर थोड़ा सा साइड में जाके ये स्लिट दी हुई है, बहुत लंबी स्लिट नहीं है, सो कंफर्टेबल रहेगी एवरीडे में, ऑफिस में आप इजीली इसे कैरी कर सकते हैं। सो लेंथ भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, पीछे और आगे हर जगह ये इस तरह का ब्लू कलर का प्रिंट मिल रहा है, काफ़ी बढ़िया लग रहा है ये देखने में। ओवरऑल जो इसका लुक है काफ़ी ज़्यादा रिफ्रेशिंग है। Then bottom वही है जो इसके अंदर पैच वर्क किया हुआ था कुर्ते में, उसी कलर में। वाइड लेग बॉटम है, क्रॉप्ड है, इस तरह की फ्लेयर कुर्ते के साथ क्रॉप्ड बॉटम बहुत ही बढ़िया लगती है। आ, ये स्मॉल जो साइज़ मैंने लिया था उसके साथ ये कंफर्टेबल मुझे फिट आ रही है। इस तरह की ये इलास्टिकेटेड है दोनों तरफ से, पॉकेट वॉकेट इसके अंदर नहीं है। इजी ब्रीजी काफ़ी बढ़िया सा एंड छोटा छोटा प्रिंट हो रखा है ब्लू के अंदर वाइट, सो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। सो डेफिनेटली आप इसे चेक चेकआउट कर सकते हैं। इनके अंदर ना 2-3 कलर थे, सो मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रही थी। मुझे ऑरेंज कलर भी बहुत अच्छा लग रहा था, फिर मुझे ब्लू पर पता ही है आपको ब्लू को ही जीतना था क्योंकि मेरा फेवरेट कलर जो है। सो येस, आपको जो भी कलर अच्छा लगे आप उसे पिक कर लेना। इसके बाद जो ये वाला कुर्ता सेट है ना, टू पीस में है ये, बहुत ही बढ़िया मुझे लगा, बहुत ही सुंदर लगा ये। एंड ये मतलब रिसीव भी मुझे काफ़ी अच्छी क्वालिटी में हुआ है, मतलब ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं जिसमें डाउट कर रही थी कि ऐसा तो नहीं है ये प्रिंट वगैरह निकल जाए या पेंट हो, पेंट नहीं है, ये डिजिटल प्रिंट है जो फैब्रिक के अंदर ही होता है। एंड ये है अनुभूति ब्रांड से एंड ये ब्रांड तो काफ़ी अच्छा है, आपको मिंत्रा पे एंड अमेज़ोन पे सब जगह मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया फिटिंग इसकी मुझे आई, स्मॉल साइज़ में मैंने इसे लिया है। कॉलर्ड नेक है, ऊपर थोड़ा ये सीक्वेंस लगा हुआ है जो थोड़ा ऊपर ऊपर ही आपको मिलेगा, पूरी कुर्ती पे नहीं है। एंड then इसके अंदर ये वुडन बटन का है काम, इसके अंदर एक ही बटन है जो ओपन हो सकता है और सारे ये फिक्स्ड हैं। स्लीव्स भी काफ़ी स्मार्ट है इसकी, जस्ट एल्बो तक आती है। देन आप देख सकते हैं स्ट्रेट कुर्ता है विद साइड स्लिट, ब्लैक के ऊपर ये ऑफ वाइट कलर का छोटा छोटा प्रिंट जो है वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इसका प्रिंट ही इसका अट्रैक्शन है एंड साथ में जो फैब्रिक है ना वो बहुत ही सॉफ्ट है, कॉटन है। मतलब ब्लैक करके आप सोचोगे कि गर्मियों में बहुत गर्मी लगने वाली है, मतलब इसे पहनने के बाद बहुत ही ज़्यादा सूदिंग और अच्छा सा फील आ रहा था। ऑब्वियसली धूप का जो वो फिनोमिना है कि ब्लैक को ज़्यादा एब्जॉर्ब करती है, सारी रेडिएशंस को एब्जॉर्ब कर लेता है, वो एक डिफरेंट आस्पेक्ट है। बट जो फैब्रिक है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट एंड कंफर्टेबल है, गर्मियों में भी आप आसानी से इसे कैरी कर सकते हैं। इसके साथ ये पैंट आती है जो बहुत ज़्यादा वाइड लेग भी नहीं है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेट फिट भी नहीं है, काफ़ी बढ़िया है, क्रॉप्ड पैंट है ये, बहुत ही सॉफ्ट है इसका फैब्रिक भी। इसमें आपको एक पॉकेट मिल जाएगी, दोनों तरफ से ये इलास्टिकेटेड बैंड है इसका एंड ये साइड से ऐसे आप इसे फर्दर सिंच करके एडजस्ट कर सकते हैं, यानी फ्रंट में नहीं है, ये साइड में दिया गया है प्रोविज़न। सो इस तरह की ये पैंट्स है, इसके अंदर ये जो लंबाई में आपको ये पूरा प्रिंट मिल रहा है और इसे आप ऑफ वाइट कलर का अगर कोई आपका प्लेन कुर्ता है या ब्लैक कलर का आपका कोई प्लेन कुर्ता है उसके साथ भी आसानी से इसे पेयर कर सकते हो। काफ़ी स्मार्ट बॉटम है, काफ़ी ज़्यादा वर्सेटाइल पीस हो जाएंगे दोनों के दोनों। अगर आप चाहें तो बॉटम मिक्स मैच भी कर सकते हो कि कभी इसे एज अ टू पीस डाल लिया, कभी इसको आप ऑफ वाइट कलर के प्लेन बॉटम के साथ कैरी कर लो, कभी इसे प्लेन कुर्ते के साथ कैरी कर लो। सो ऐसे हैं कि काफ़ी ज़्यादा यूज़ हो जाएंगे। तो ये तो मुझे बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगा और सबसे अच्छी बात है कि जिसको फैब्रिक वगैरह ना वो बहुत ही सॉफ्ट था। सो ये भी मैंने स्मॉल साइज़ में लिया, आप इसे भी चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद ये इंडिगो कलर का मुझे बहुत ही स्टाइलिश कुर्ता सेट मिला, ये टू पीस के अंदर है एंड इसके अंदर भी दो तीन पैटर्न आपको मिल जाएंगे, उसमें जो भी अच्छा लगे आप देख लेना। सो, या चलिए मैं दिखाती हूँ किस तरह का है। सबसे पहले तो ये है आ, कलियों वाला, ठीक है। सो यहाँ पर आपको वी नेक मिल रहा है, फ्रंट में आपको ये पैच वर्क मिलेगा जिसका बॉटम है। देन यहाँ पे थोड़े से बटन्स बने हुए हैं, आप देख सकते हैं मेटालिक बटन है, लूप्स वगैरह बने हुए हैं। स्लीव्स इसकी इस तरह से फ्लेयर वाली है, ये भी बॉटम वाला फैब्रिक है जो आपका आगे लगा हुआ है ना।
बढ़िया फ्लेयर है, लेंथ भी काफ़ी अच्छी है एंड इसके अंदर ये साइड स्लिट है, ये भी बहुत ज़्यादा डीप स्लिट नहीं है तो काफ़ी बढ़िया है। एंड कॉटन फैब्रिक है, काफ़ी सॉफ्ट वाला, सो सी थ्रू भी नहीं है कोई भी। जो मैंने आपको पीसेस दिखाए ना, इनके नीचे आपको कोई स्पैगेटी या लाइनिंग डालने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल रहेंगे अगर आप इन्हें आ, अकेले भी डालते हैं। इसके साथ ये वाइड लेग बॉटम आ जाती है, अगेन ये भी बहुत ज़्यादा आप यूज़ कर सकते हैं, आपके अदर you know solid kurtas के साथ पेयर हो जाएगी। दोनों तरफ से ये इलास्टिकेटेड है एंड सॉफ्ट कॉटन फैब्रिक के अंदर है, काफ़ी ईजी ब्रीजी है, स्मॉल साइज़ में मैंने लिया है। सो, ये तीन कुर्ता सेट्स थे जो ऑफिस में आप कैरी कर सकते हैं। इवन इतने स्टाइलिश हैं जो लोग कॉलेज में भी कुर्ता सेट्स वगैरह डालते हैं तो डेफिनेटली आप वहाँ पे भी इसे कैरी कर सकते हैं, घर पे भी डालते हैं तो भी पहन सकते हैं। इसके बाद ना मैंने एक ये जीन्स मैं सोची थी मैं ट्राई करती हूँ। सो अभी जीन्स के काफ़ी सारे ऑप्शंस आ चुके हैं meesho पे। सो मुझे लगा मैं इस तरह की ये ना स्ट्रेट में और नीचे थोड़ी सी बेल बॉटम जो हो जाती है ना आजकल इसी तरह की चल रही हैं, बहुत ही ज़्यादा फिटेड वाली तो ऑब्वियसली एक आधी तो होनी चाहिए, बट इस तरह की पैंट्स काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में हैं अभी। सो मैंने इसे पिक कर लिया, बिल्कुल बेसिक सिंपल ली है मैंने, कोई भी इसके अंदर you know ribbed वगैरह भी नहीं है, कोई शेड भी ऐसी नहीं है। एंड जो मेन ब्लू कलर होता है ना लाइट शेड के अंदर, वो मैंने इसके अंदर पिक किया है। इसके ऊपर साइज़ लिखा हुआ है एक्स्ट्रा लार्ज जो मैंने पिक किया है और इसकी फिटिंग आप देख सकते हैं मेरे पे परफेक्ट सी ही आ रही है, थोड़ी सी टाइट मुझे लग रही है, उसका रीज़न मैं बताऊँगी आपको क्या है। सो, मेरा जो वेस्ट साइज़ है वो 28, मुझे ज़ारा की जो जीन्स आती हैं वो 28 साइज़ के अंदर आती हैं एंड आप देख सकते हैं इसके अंदर जो 28 का मतलब है एक्स्ट्रा लार्ज। सो, मुझे नहीं पता जो 28 से बड़े हैं वो साइज़ वाले हैं वो लोग कौन सा साइज़ रेफ़र करेंगे। सो आई थिंक साइज़ का जो सिलेक्शन है वो बहुत ही लिमिटेड है, आपको बहुत सारा ऑप्शन नहीं मिलेगा अगर किसी को बड़े साइज़ में चाहिए तो। दूसरी पॉइंट क्या है, ये जो फैब्रिक है ना ये बिल्कुल भी स्ट्रेचेबल नहीं है। इसके कारण ना आप देखेंगे ना, देखने में तो बहुत ही बढ़िया फिट सा आ रहा है, लेकिन आप देख सकते हैं कि हम हमेशा जो जीन्स लेते हैं ना उसमें थोड़ा सा स्ट्रेच होना चाहिए ताकि उठते बैठते वक्त थोड़ी सी बॉडी ना रिलैक्स होती है। बैठते वक्त जीन्स थोड़ी सी टाइट लगेगी अगर वो रिलैक्स नहीं होगी, स्ट्रेचेबल नहीं होगी, तो वही इसके साथ था। सो yes, ये चीज़ मिसिंग थी। तो अगर मैं इसमें थोड़ा सा साइज़ बड़ा लेती मे बी कंफर्टेबल रहता, बट ओवरऑल फिट काफ़ी बढ़िया आ रहा है। बट अगर ये फैब्रिक स्ट्रेचेबल होता तो मुझे बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल लगता। सो, ये मेरा इसके लिए फीडबैक है। फिटिंग वगैरह तो आप देख ही सकते हैं कितनी बढ़िया आ रही है। अच्छा, आप इसके साथ पूछेंगे टी शर्ट जो मैंने पेयर की हुई है ये कौन सी है, तो ये एच एन एम की बहुत पुरानी मैंने ऑफलाइन ख़रीदी थी, उस टाइम की ही है। सो yes, इसके साथ मैंने इसे पेयर किया। लुक तो काफ़ी बढ़िया आ रहा है, बस थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लग रहा है क्योंकि स्ट्रेचेबिलिटी बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, इसके बाद मैंने ये ड्रेस पिक करी है कॉटन फैब्रिक में। सो, इसके अंदर भी थोड़ा सा मुझे इशू ये रहा कि मुझे जो ये अपर पार्ट है ना, इसकी फिटिंग अजीब सी आई, यहाँ से थोड़ी सी ढीली थी, फ्रंट से थोड़ी सी टाइट थी, तो मुझे इतना कंफर्टेबल नहीं लगा। I don't know उसका रीज़न क्या है। मैंने इसके अंदर जो साइज़ लिया है वो स्मॉल है, कॉटन फैब्रिक के अंदर है। ऑब्वियसली वैसे तो सी थ्रू नहीं है ये, बट जब इस तरह की ड्रेसेस आप डालते हैं तो आपको साइकिलिंग शॉर्ट्स तो ज़रूर से डालनी चाहिए। लेंथ भी काफ़ी बढ़िया है इसकी, जो लोग छोटी ड्रेसेस नहीं डालते ऑब्वियसली इसे आप कैरी कर सकते हैं। इसके अंदर ये जो स्ट्रैप है ये एडजस्टेबल है, इसके अंदर ये प्लास्टिक का एडजस्टमेंट का ऑप्शन दिया हुआ है, तो आप इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। मुझे थोड़ा सा ऊपर से क्योंकि फिटिंग वगैरह बढ़िया नहीं थी, बट मुझे थोड़ा एक बार को आपको you know try करके दिखाना था, तो मैंने इसके ऊपर एक डेनिम जीन्स जैकेट ले ली जो मैंने मिंत्रा से ख़रीदी थी। तो इस तरह से मैंने ये लुक क्रिएट किया है। थोड़े टेसल इयरिंग्स वगैरह ले लिए। सो जो ज्वेलरी वगैरह मैंने पेयर किया है इन सभी के साथ, उनके लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेकआउट कर लेना। एंड ये थी सारी चीज़ें जो मैंने पिक की थी। ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी, क्या चीज़ें अच्छी लगी एंड क्या चीज़ें आप आगे वीडियोस में देखना चाहेंगे, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। सो, इसी के साथ आज की वीडियो मैं एंड करती हूँ। बहुत जल्दी मिलती हूँ आपसे in the next one. Till then take care, bye bye.